स्वागत है दोस्तों आपका Exam guru यूट्यूब चैनल में। इस वीडियो में हम जानेंगे Economics के अंदर relationship between MPC and MPS क्या होता है। ये इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट होता है दोस्तों मैक्रो Economics का। MPC का मतलब होता है मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम, यानी इसका क्या अर्थ होगा, जब जब हमारी इनकम बढ़ेगी उसके अंदर कितना भाग हम कंजप्शन यानी उपभोग के ऊपर खर्च करेंगे वही हमारा MPC कहलाता है। यानी इसका फार्मूला बनेगा change in consumption by change in income. जैसे मेरी इनकम जो है दो हज़ार रुपये बढ़ जाती है, ठीक है, उसमें से मैं क्या करता हूँ पंद्रह सौ रुपये खर्च कर देता हूँ कंजप्शन के ऊपर। तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं पंद्रह सौ बटे दो हज़ार, ठीक है। ये क्या है मेरा चेंज इन कंजप्शन और ये क्या है मेरी चेंज इन इनकम। तो इसको जब हम काटेंगे तो ये आ जाएगा जीरो बिंदु सात पाँच, ठीक है। तो क्या होगा, ये मेरा MPC होगा, MPC का मान होगा। तो जो MPC और MPS का जो मान होता है वो जीरो से लेकर एक के बीच में होता है, ठीक है। अब ऐसा भी हो सकता है दो हज़ार जो मेरी इनकम बढ़ी है उसमें से मैं जीरो रुपये जो है कंजप्शन के ऊपर खर्च करूंगा, तो क्या हो जाएगा मेरा MPC, सीधी सी बात है जीरो आएगा, ठीक है। या फिर पूरे का पूरा दो हज़ार रुपये जो है मैं कंजप्शन के ऊपर ही लगाऊंगा तो क्या आ जाएगा मेरा MPC एक आ जाएगा, ठीक है। तो इन दोनों का जो मान होता है वो जीरो से एक के बीच में होता है। अब MPS क्या होता है, ये भी दोस्तों लगभग सेम ही होता है। MPS का मतलब होता है मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव। जिस तरह से हमारी इनकम बढ़ती है और उससे जो हमारा कंजप्शन प्रभावित होता है वैसे ही हमारी सेविंग भी प्रभावित होती है। यानी कि जब जब इनकम बढ़ेगी और उसका जितना भाग हम सेविंग करेंगे, सेव करेंगे, ठीक है, change in saving by change in income, तो उसी को हम बोलते हैं MPS, ठीक है। जैसे दो हज़ार हमारी इनकम बढ़ी और उसमें हमने क्या किया, सात सौ रुपये सेव कर दिए, ठीक है। तो इसका मतलब क्या होगा, हमारा MPC कैसे निकलेगा, सात सौ बटे दो हज़ार। और इन दोनों का मान आपको पता है जीरो से लेकर एक के बीच में होता है। ये होता हमारा MPC और MPS. इसके अलावा जो इन दोनों के बीच में रिलेशन होता है वो दोस्तों inversely proportional होता है। इसका मतलब होगा अगर MPC बढ़ता है तो MPS कम होगा। अब सीधी सी बात है, जैसे आपके दो हज़ार इनकम बढ़ी, इसमें से अगर आप क्या करते हैं पंद्रह सौ रुपये कंजप्शन के ऊपर लगाते हैं तो आप सेव कितना करेंगे, बाकी बचे हुए आप सेव कर सकते हैं तो आप पाँच सौ सेव करेंगे, ठीक है। आप क्या करते हैं इसमें से जो है हज़ार रुपये कंजप्शन पर लगाते हैं तो कितने सेव कर पाएंगे, हज़ार कर पाएंगे। तो एक तरह से क्या है, जब जब ये बढ़ेगा तो ये घट जाएगा और जब जब ये बढ़ेगा तो ये घट जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए MPC और MPS एक दूसरे के inversely proportional होते हैं, एक के बढ़ने से दूसरा घट जाता है।
और जो MPC और MPS का जो मान होता है, MPC + MPS, इनका मान जो है एक के बराबर होता है। ये क्यों होता है? क्योंकि हमें पता है जीरो से लेकर एक के बीच में इनका मान आता है। अब देखिए, अगर हमारा MPS आता है जीरो पॉइंट तीन तो हमारा MPC कितना आएगा? सीधी सी बात है, ये आएगा जीरो पॉइंट सात। क्यों? क्योंकि आप देखिए, जैसे आपने सौ रुपये कमाए, उसमें से जीरो पॉइंट तीन का मतलब होगा आपने तीस खर्च कर दिए या सेव कर दिए, ठीक है, सेव कर दिए, तो आप खर्च कितना कर रहे हैं? जीरो पॉइंट सात, यानी बाकी के सत्तर ही कर रहे हैं, ठीक है। इसीलिए हम क्या मानते हैं कि MPC और MPS का जो मान आता है वो एक होता है, ठीक है। इन दोनों का जोड़ क्या होगा? वो एक के बराबर होगा। और ये दोनों दोस्तों जो मल्टीप्लायर इफेक्ट होता है, यानी कि change in income by change in investment, यानी जो हमारी इनकम होती है वो जब इन्वेस्टमेंट के कारण प्रभावित होती है, कम ज़्यादा होती है, तो उसी को हम मल्टीप्लायर इफेक्ट बोलते हैं। और उसमें दोस्तों ये दोनों इंपॉर्टेंट होते हैं, इन दोनों से हमारी जो इन्वेस्टमेंट है वो प्रभावित होती है। जैसे जो हमारा MPC बढ़ेगा, मतलब ज़्यादा कंजप्शन करेंगे तो क्या होगा, ज़्यादा मांग बढ़ेगी, और ज़्यादा मांग बढ़ेगी तो इन्वेस्टमेंट भी ज़्यादा होगा, ठीक है। तो इससे क्या होता है, मल्टीप्लायर इफेक्ट बढ़ता है। MPS से ये घट जाता है, अगर MPS हमारा बढ़ता जाएगा, हम सेव करते जाएंगे तो क्या होगा, हमारी जो मांग है चीज़ों की वो घटती जाएगी। अगर आप बचाएंगे तो सीधी सी बात है मांग घटेगी, और मांग घटेगी तो फिर इन्वेस्टमेंट भी घटेगा, ठीक है। तो ये मल्टीप्लायर इफेक्ट को दोनों अपने हिसाब से प्रभावित करते हैं। यही था दोस्तों MPC और MPS का आपस में रिलेशन। अगर आप Economics से रिलेटेड वीडियो देखना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं उनका लिंक दे दूंगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching.